नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पर एक लाख दस हज़ार जो शिक्षक हैं उनके नियुक्ति संबंधित फोल्डर ही नहीं है। आपको आश्चर्य होगा कि बिहार में सुशासन की राज है और नीतीश कुमार ये दावा करते हैं कि जो भ्रष्टाचार है उस पर किसी भी तरह से उनका कोई छूट नहीं है और उसको बड़ी ही कड़ाई से निपटा जाता है। और नीतीश कुमार की सबसे बड़ी उपलब्धि रही कि उन्होंने बहुत बड़ी संख्या में नियोजित शिक्षकों को बहाल किया बिहार में, ताकि लालू राबड़ी राज में जो बिहार का जो शिक्षा है जो कि पटरी से उतर गया था उसको फिर से पटरी पर लाया जा सके और तेज गति से दौड़ाया जा सके। लेकिन 2014 में मामला आया कि ऐसे कई मामले आए जिस पर पता चला कि जो नियोजन हुआ शिक्षकों का नियोजन केंद्रों में जो जिला में बनाए गए थे वहाँ पर उनके द्वारा जो है फर्जी कागजात दिए गए। इवन की जो परीक्षा हुई थी एस टी ई टी की, उसका भी फर्जी जो है वो मार्कशीट दिया गया और उस आधार पर उनको नौकरी मिला। मामला हाईकोर्ट में पहुंचा और हाईकोर्ट ने इसकी जांच का आदेश जो है वो निगरानी विभाग को सौंपा। पिछले पाँच सालों से निगरानी विभाग जो है इस मामले की जांच कर रहा है और लगातार जो है वो जितने भी जिला के नियोजन केंद्र हैं उनसे वो पत्र व्यवहार करके वहां पर शिक्षकों के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी मांग कर रहा है। पहले खबर आया मार्च के समय में कि चालीस हज़ार जो डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें चूहे कुतर गए हैं, डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। फिर से अभी एक ताज़ा मामला हुआ है कि शिक्षा विभाग ने कड़ा रुख अपनाते हुए तेईस दिसंबर तक आदेश दिया है कि जितने भी नियोजन केंद्र हैं वहां से जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि शिक्षक नियोजन से संबंधित हैं, एक लाख दस हज़ार के आसपास है वो, उन्हें जमा किया जाए, उन्हें जल्द से जल्द भेजा जाए ताकि निगरानी विभाग जो है उनकी जांच कर सके और जो भी गैर कानूनी तरीके से नियोजित हुए हैं शिक्षक उनको बाहर निकाला जा सके, उन पर कार्रवाई की जा सके। लेकिन सबसे बड़ी बात जो खबरें आ रही हैं, फोल्डर ही नहीं है उसका, कोई प्रूफ ही नहीं है, कोई कागजात ही नहीं है उनके नियोजन से संबंधित। तो सबसे बड़ा प्रश्न है कि आखिर बिहार सरकार जो है, शिक्षा विभाग जो है, इन शिक्षकों को क्यों नियुक्ति किया है, क्यों उनको नौकरी पर रखे हुए जब उनके संबंधित जो उनके नियोजन से संबंधित जो है उसके पास कागजात ही नहीं है। उनके शिक्षा विभाग को ये पता ही नहीं है कि ये शिक्षक ने कहाँ से जो है वो बीएड की डिग्री ली है, किस कॉलेज से लिया है, नियोजन में कितना मार्क्स था इनका, कैसे इनका नियोजन किया गया। अपने आप में ये काफ़ी सोचने वाली विषय है कि आखिर सरकार के पास या जिला जो नियोजन केंद्र हैं वहाँ पर जब शिक्षकों के कागजात नहीं है तो उन शिक्षकों का जो है वेतन भत्ता पोस्टिंग जो है ये कैसे होता है।
और यह भी सबसे बड़ा प्रश्न है कि आखिर नियोजन केंद्र जो थे वो भी भ्रष्टाचार में शामिल थे, क्योंकि एक दो नियोजन केंद्रों पर हो सकता है कि कुछ शिक्षकों का जो है वो डॉक्यूमेंट्स ना मिले, लेकिन जो सूबे के जो है अड़तीसों जिला में मैक्सिमम जिला से यही खबरें आ रही हैं। आखिर कैसे इतना गैर जिम्मेवार हो सकता है बिहार सरकार के ये जो विभाग हैं वो, जो नियोजित शिक्षक के कागजात तक नहीं संभाल के रख पा रहे हैं, जिन्हें चूहे खा जा रहे हैं या फोल्डर गायब हो जा रहा है। तो आखिर आप समझ सकते हैं कितना जो है सरकार के जो नुमाइंदे हैं ये कितने ज़्यादा सीरियस हैं सरकारी कार्य को लेकर। और सरकार जो है लगातार इनसे मांग रही है कि आप कागज़ भेजें, निगरानी विभाग मांग रही है। तो जैसा जो खबरें मिलती हैं, जो जैसे लोग कहते हैं कि जो शिक्षक नियोजन हुआ है उसमें बहुत ही बड़े मात्रा में भ्रष्टाचार हुआ है और ये भ्रष्टाचार जो है नियोजन केंद्रों के मिली भगत से ही किया गया है, पैसे लेके किया गया है, पहुंच के दम पे किया गया है, भाई भतीजावाद इसमें किया गया है। और यही कारण है कि उन्हें कागज़ दिखाने में डर लग रहा है कि कागज़ वो दिखाएंगे, निगरानी विभाग को सौंपेंगे तो निगरानी विभाग उनसे प्रश्न करेगा कि आखिर कैसे आपने अयोग्य व्यक्तियों को शिक्षक बना दिया, उन्हें नियोजित कर दिया और वो पाँच छः सात आठ सालों से जो हैं बिहार सरकार में सेवा दे रहे हैं और वेतन भत्ते उठा रहे हैं और कितने जिम्मेवारी वाले काम जैसे कि इलेक्शन कराना और सारे काम जो है उसमें भाग ले रहे हैं वो। तो काफ़ी सोचने वाली बात है और एक सरकार के लिए भी, सरकार को भी चाहिए कि जितने भी वो नियोजन केंद्र से जुड़े हुए अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनको दंडित किया जाए इसके लिए और कार्रवाई की जाए ताकि आगे से ये बहानाबाजी न चले कि फोल्डर गायब है। आप समझ सकते हैं कितना ये कॉन्फिडेंशियल चीज़ है कि जो सरकारी कर्मचारी है उसके से संबंधित, उसकी योग्यता से संबंधित जो नौकरी के समय में आप कागजात देते हैं जिसके आधार पर आपका चयन होता है वो ही गायब है। काफ़ी ये आश्चर्यजनक और दुखद बात है और काफ़ी शर्म की भी बात है कि बिहार सरकार के जो जिलों में नियोजन केंद्र हैं वो कागजात को संभाल के नहीं रख पाते हैं। आप समझ सकते हैं कितना वो सिंसियर हैं। अगर सरकार का यहाँ से आदेश जाता होगा, यहाँ से जो पत्र व्यवहार होता होगा, उसको लेकर वो कितने संवेदनशील रहते होंगे, यह भी सोचने वाली बात है। तो सरकार को इस पर कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए और जो भी इससे संबंधित है, जो भी योजना केंद्र पर जो भी अधिकारी कर्मचारी से संबंधित है, उन्हें कड़ी से कड़ी दंड दी जाए ताकि ये मिसाल बने आगे के लिए कि जो भी भ्रष्टाचारी हैं या गड़बड़ करने वाले हैं वो ऐसा सोचे तक नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल HS BIHAR को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।